नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे ही चैनल में। और गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं GPX Demon GR200R के बारे में। तो गाइस इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं कि इस बाइक में क्या-क्या फीचर्स हैं, कैसा इस बाइक का एग्जॉस्ट और कितनी आपको इस बाइक से माइलेज और पावर मिलेगी। तो गाइस इस वीडियो में हम सारी चीज़ें डिटेल में कवर करने वाले हैं। और गाइस साथ ही साथ इस वीडियो में हम ये भी बात करने वाले हैं कि ये बाइक इंडिया में कब तक लॉन्च हो जाएगी या नहीं होएगी। तो गाइज मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको ज़रूरी इन्फॉर्मेशन मिस ना कर पाएँ। तो गाइज अब इसी के साथ हम वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको यार ये बाइक दिखा देता हूँ। तो गाइस कुछ इस तरह का लुक है इस बाइक का, आप देख सकते हैं। फ्रंट में आपको एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलेगी और सेम रेयर में भी आपको एलईडी टेल लाइट देखने को मिलती है। तो इस बाइक का लुक काफी शानदार है और कुछ यूनिक तरीके से इस बाइक को डिजाइन किया गया है। और गाइस जो ये बाइक है वो फॉरेन कंट्री में लॉन्च हो चुकी है, बट इंडिया में अभी तक लॉन्च नहीं हुई है। और गाइस कब लॉन्च होगी वो आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। और गाइस जो ये बाइक है वो तीन कलर में अवेलेबल है, first is red, second is grey और थर्ड ब्लैक। और गाइस अगर ये बाइक इंडिया में लॉन्च होगी तो इस बाइक का प्राइस कम से कम एक लाख सत्तर हजार के आसपास रहने वाला है, क्योंकि इसी प्राइस में गाइस ये बाइक फॉरेन कंट्री में बिक रही है। तो गाइस बात करते हैं इस बाइक के सबसे पहले कुछ यूनिक फीचर्स की। तो गाइस इस बाइक में आपको मिलेगा light weight steel trellis frame, dual LED headlamp, LED day time running lamps, LED turn indicators और लिक्विड कूलिंग। और गाइस इसके अलावा इस बाइक में और बहुत सारे फीचर हैं जो हम अभी आज डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं इस बाइक के इंजन की। तो गाइस ये बाइक आती है 198 CC single cylinder four stroke SOSC liquid cool engine के साथ, जो कि गाइस प्रोड्यूस करता है 19 एचपी की मैक्सिमम पावर और 17.2 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क। और गाइस इस बाइक में आपको 6 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा। बात करें गाइस इस बाइक की टॉप स्पीड की, जो कि है 134 किलोमीटर पर आवर। और गाइस ये बाइक 0 टू 60 सिर्फ 4 पॉइंट सेकंड में चली जाती है और 0 टू 100 इस बाइक को जाने में 12.5 सेकंड लगते हैं। और गाइस बात करें इस बाइक के फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, जो कि है 11 लीटर की। और गाइस जो इस बाइक का मॉडल फॉरेन कंट्री में लॉन्च हो चुका है उस मॉडल से 34 से लेके 38 की माइलेज आराम से मिल जाती है। और गाइस किसी बाइक से माइलेज निकालना आपके राइडिंग कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है।
तो गाइस बात करते हैं इस बाइक के सस्पेंशन की। तो गाइस इस बाइक में आपको फ्रंट में देखने को मिलेंगे इन्वर्टेड टेलीस्कोपिक फॉक्स सस्पेंशन और गाइस आपको रेयर में देखने को मिलेंगे Y S S seven level adjustable monoshock suspension. तो गाइस ब्रेक्स की अगर बात करूँ तो गाइस इस बाइक के फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 276 mm फ्रंट डिस्क डायमीटर और गाइस 220 mm का रेयर डिस्क डायमीटर। और गाइस फ्रंट और रेयर में आपको 17 इंचेस के इस बाइक में व्हील मिलेंगे। जो फ्रंट व्हील की विड्थ रहेगी वो रहेगी 100 mm की और जो रेयर व्हील की विड्थ रहेगी वो है 140 mm की। तो गाइस कुछ इस तरह का इस बाइक में आपको इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर देखने को मिल जाता है। और गाइस इस कंसोल के अंदर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है जो कि किसी सुपर बाइक में होती है, जैसे guys low fuel warning, engine temperature, gear indicator, service light और क्लॉक, और ऐसे बहुत सारे फीचर आपको इस कंसोल में देखने को मिलेंगे। और गाइस कुछ ऐसे फीचर्स भी थे जो मेरे को मिसिंग लगे, जैसे कि एबीएस वार्निंग लाइट और गियर शिफ्ट लाइट। तो गाइस ये दो फीचर नॉर्मल बाइक में हमें देखने को मिलते हैं जो मेरे को इस बाइक में मिसिंग लगे। और गाइस अब साथ से साथ एक बार इस बाइक का हम एक बार एग्जॉस्ट नोट सुन लेते हैं कि कैसा इस बाइक का एग्जॉस्ट नोट। तो गाइस बात करते हैं इस बाइक के डायमेंशन के बारे में। तो गाइस इस बाइक का जो ओवरऑल लेंथ है वो है 2020 mm, ओवरऑल विड्थ है बाइक की 747 mm, ओवरऑल हाइट है बाइक की वो है 1145 mm और गाइस जो बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 150 mm। गाइस ग्राउंड से लेके सीट की हाइट की अगर हम बात करें वो है 815 mm की। और गाइस जो बाइक का व्हील बेस है वो है 1350 mm का। और गाइस जो इस बाइक का कर्ब वेट रहने वाला है वो है 155 केजी का। और गाइस जो ये बाइक है वो मार्केट में R five version three, R S दो सौ, आर सी टू हंड्रेड और गिक्सर टू फिफ्टी एस एफ को कड़ी टक्कर देगी अगर इंडिया में लॉन्च होगी तो। तो गाइस हम सबसे पहले बात करते हैं इस बाइक के कुछ एडवांटेजेस के बारे में। तो गाइस सबसे पहला एडवांटेज इस बाइक का वो ही है कि जो इस बाइक का डिज़ाइन है वो काफ़ी स्टाइलिश है और काफ़ी अपीलिंग लुक आती है इस बाइक से। उसके अलावा गाइस जो इस बाइक का इंजन है वो उसकी टॉर्क काफ़ी ज़्यादा है। थर्ड गाइस जो इस बाइक का फ्रेम है ना वो काफ़ी लाइट वेट है। तो गाइस अब बात करते हैं इस बाइक के कुछ डिसएडवांटेजेस के बारे में। तो गाइस सबसे पहला डिसएडवांटेज इस बाइक का ये है कि जो इस बाइक का इंजन है वो काफ़ी अंडर पावर लगता है बहुत सारे लोगों को। और गाइस सेकंड इसके अंदर स्लीपर क्लच मिसिंग है।
तो गाइस बहुत सारे लोगों का यार ये भी क्वेश्चन था कि ये बाइक इंडिया में कब लॉन्च होने वाली है। तो गाइस अभी तक इस बाइक का इंडिया में लॉन्च होने का कोई भी न्यूज़ नहीं आई है। तो गाइस जब भी कोई भी न्यूज़ आती है वो मैं आपको इस चैनल पे अपडेट दे दूंगा। और गाइस और इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। और गाइस इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम के चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो गाइस वहां पर आपको लेटेस्ट न्यूज़ भी मिलती रहती है। तो गाइस आशा करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर गाइस वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो गाइस बहुत ही जल्द मिलेंगे आपसे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे।